नमस्ते दोस्तों, आज एक पर्टिकुलर केस के बारे में मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा। ये एक बच्ची मेरे पास अप्रैल के महीने में आई थी इस साल। तो इस बच्ची को क्या था, पैची alopecia था, पैची hair loss था स्कैल्प में। तो मैं इस केस से थोड़ा सा इमोशनली अटैच भी हो गया था, उसका कारण मैं अभी आपको बताता हूँ बैक स्टोरी में। इस तस्वीर में आप लोग देख सकते हैं कि ये पेशेंट जब मेरे पास पहली बार आई थी, मतलब इस बच्ची के दादी ने इस बच्ची को लेके मेरे पास आई थी अप्रैल के महीने में, तब इसके स्कैल्प के डिफरेंट एरियाज में सर्कमस्क्राइब्ड पैची hair loss था। तो डायग्नोसिस तो बहुत आसान था, इसको alopecia areata हुआ है। alopecia areata के ऊपर पहले ही मैंने एक लॉन्ग वीडियो बनाया है बहुत डिटेल्स में। अगर आपको इस बीमारी के बारे में जानना है, इसके ट्रीटमेंट के बारे में जानना है, डायग्नोसिस के बारे में जानना है, तो आप लोग आई बटन में क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। तो अभी इस केस पे वापस आते हैं। तो अभी क्या है, तो इसका ट्रीटमेंट करना था। अभी थोड़ा सा मैं बैक स्टोरी बताता हूँ कि मैं किस लिए इमोशनली अटैच्ड हो गया था। इस बच्ची के जो दादी है उन्होंने मुझे बताया कि इस बच्ची के माँ बाप नहीं है। तो क्यों नहीं है वो अभी मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करता हूँ। माँ बाप नहीं है तो इसके दादी जो है वो घरों में बर्तन मांजने का काम करती है, और इसके जो दादाजी है वो पैरालाइज्ड है, तो बेड रिडन है। तो दादी जो बर्तन मांजती है, जो कपड़े धोती है, जो काम करती है, उसी से उनका घर चलता है। तो आ, मेरे पास आई थी ज़रूर, लेकिन मुझे ऐसा लगा था कि अगर मैं इनसे फ़ीस लूँगा तो शायद ये दवाई भी खरीद नहीं पाएंगे पाएंगे या नहीं पता नहीं, और शायद अगली बार ये आएंगे या नहीं। आ, और मुझे इस बच्ची को देख के बहुत बुरा लगा था कि इसके माँ बाप नहीं है और इसको ये बीमारी हुआ है, तो मुझे कैसे भी होके इसका ट्रीटमेंट करना है और इसको ठीक करना है। तो इसलिए मैंने उनसे बोला कि आप अगले बार जितने बार भी आएंगे तो आपको कोई फ़ीस नहीं लगेगा, इस बार भी आपको कोई फ़ीस नहीं लगेगा। तो मैंने इनका पूरा ट्रीटमेंट जो है वो विदाउट फीस फ्री में किया था। ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो मैंने बहुत बार किया ही है, सभी डॉक्टर करते भी हैं, लेकिन स्पेशली इस बच्ची के साथ मैं थोड़ा सा इमोशनली अटैच्ड फील कर रहा था, इसीलिए इसके बारे में स्पेशली मैं बता रहा हूँ। तो पहले जब ट्रीटमेंट स्टार्ट करना था तो मुझे डिसाइड करना था कि इस बच्ची में क्या ट्रीटमेंट करना है। अब alopecia areata में तो बहुत सारे ट्रीटमेंट्स अवेलेबल है। अब देखिए, क्योंकि ये बच्ची है तो इसमें इंट्रालेशनल कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन, मतलब जहाँ जहाँ पैच है वहाँ पे हम लोग स्टेरॉइड इंजेक्शन देते हैं, वो तो इसमें मैं नहीं दे सकता था क्योंकि सात साल की बच्ची थी और बहुत उसमें दर्द भी होता है और इंजेक्शन का एक डर भी रहता है, और बहुत सारे जगह पे है तो बहुत सारा ज़्यादा इंजेक्शन देना पड़ता, डोज भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता, तो उस वजह से वो आइडिया तो मैंने ड्रॉप कर दिया। तो सिर्फ टॉपिकल स्टेरॉयड लोशन इनिशियली मैंने एक महीने के लिए लगाने के लिए दिया और कुछ ब्लड टेस्ट वगैरह ज़रूरी थे वो करवा के आने के लिए बोला। तो एक महीने बाद वो शायद नहीं आ पाई, जो भी रीज़न हो। अब ऐसा हो सकता है कि देखिए मैं फ़ीस तो नहीं ले रहा हूँ, लेकिन वो जहाँ पे रहती है वहाँ से चेम्बर तक आने में भी जो खर्चा लगता है शायद वो भी वो जुटा नहीं पा रही होगी। फैमिली में पैसे का दिक्कत इतना ज़्यादा था। तो एक महीने के बाद वो नहीं आई, करीब दो दो महीने के बाद वो फिर से आई। तब तक वो टॉपिकल लोशन ही सिर्फ चल रहा था, स्टेरॉयड लोशन। तो उससे ज़्यादा कुछ फ़ायदा तो हुआ नहीं और ब्लड टेस्ट का जो रिपोर्ट्स था वो सभी नॉर्मल था, ठीक है। आ, मैंने सी बी सी करने के लिए दिया था, शुगर करने के लिए दिया था और थायराइड प्रोफाइल करने के लिए दिया था, वो सभी कुछ नॉर्मल था। आ, तो उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि ठीक है, पल्स कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी जो एक हम करते हैं इन alopecia areata के केसेस में, वो इस बच्चे में ट्राई करके देखते हैं। तो बाकी जितने भी ट्रीटमेंट्स कर सकते थे वो मैं ट्राई नहीं करना चाहता था, क्योंकि बहुत सारे एरियाज़ में ये इन्वॉल्व हुआ था, बहुत सारे पैचेस थे और इसका बच्चे का उम्र भी सात साल का था और बहुत तेज़ी से ये फैल भी रहा था। तो मुझे ऐसा लगा कि pulse corticosteroid therapy, systemic corticosteroid therapy सबसे बेस्ट रहेगा। तो मैंने आ, शायद मई मई के एंड में ये ट्रीटमेंट स्टार्ट किया था आ, बच्चे में। तो हफ्ते में दो दिन करके हम देते हैं आ, खाने का दवाई, मतलब मैं सैटरडे और संडे करके देता हूँ यूजुअली पेशेंट्स में। सिस्टमिक कॉर्टिकोस्टेरॉइड मतलब खाने का जो स्टेरॉइड दवाई है वो बच्चे का जो वेट है उसके हिसाब से हम लोग डोज कैलकुलेट करते हैं। और और भी कुछ है कि उम्र कितना है, आ, कुछ साइड इफेक्ट मतलब बच्चे को कुछ और प्रॉब्लम है या नहीं पेशेंट को, ये सब देख के कौन सा वाला स्टेरॉइड देना है वो सब ठीक करके वेट के हिसाब से उसका जो डोज है वो ठीक करके फिर स्टार्ट करते हैं ट्रीटमेंट। और सिर्फ शनिवार और रविवार करके खाने के लिए दवाई दिया जाता है, बाकी पाँच दिन हफ्ते में कोई खाने का दवाई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ शनिवार और रविवार खाने के लिए दवाई है। और पूरे हफ्ते में सात दिनों ही टॉपिकल स्टेरॉयड जो लोशन है वो अप्लाई करने के लिए कहा जाता है। तो मैंने वैसे ही कहा कि हफ्ते में दो दिन दवाई खाना है और सात दिन ही दिन में दो बार करके टॉपिकल स्टेरॉयड लोशन जो है वो जहाँ जहाँ पे स्कैल्प में hair loss हुआ है, हेयरलेस पैच है दिख रहा है, वहाँ पे लगाना है। तो ट्रीटमेंट स्टार्ट करने के लगभग डेढ़ महीने के बाद वो पेशेंट फिर से मेरे पास दिखाने के लिए आई, तो उसके दादी ने फिर से लेके आई। तो तब आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, मुझे नहीं लगा कि ज़्यादा कुछ फ़ायदा हुआ है। डेढ़ या दो महीने शायद ट्रीटमेंट चला था, उसके बाद का ये तस्वीर है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें उतना कुछ तो फ़ायदा नज़र में नहीं आ रहा है। तो जो हिस्ट्री है, मैंने पता किया कि उन्होंने दवाई ठीक से दिया भी नहीं, क्योंकि पैसा उतना था नहीं, तो शायद बीस पच्चीस दिन दवाई देने के बाद और ख़रीद नहीं पाई। और लोशन भी एक ही ख़रीदा था, वो भी जब ख़त्म हो गया उसके बाद दूसरा लोशन वो ख़रीद नहीं पाई। तो मैंने उनका थोड़ा सा काउंसलिंग किया कि देखिए, मैं मेरे पास तो ये लोशन सैंपल नहीं रहता है और ये दवाइयों का भी सैंपल मेरे पास नहीं रहता है, अगर होता तो मैं ज़रूर दे देता आपको। तो इतना तो आपको ख़रीद के करना ही पड़ेगा इस छोटी बच्ची के लिए। तो जैसे भी करके हो आप छः महीने तक मैं जैसे बोलता हूँ ट्रीटमेंट को अच्छी तरीके से कंटिन्यू कीजिए और दवाई ठीक ठीक टाइम पे ठीक ठीक तरीके से दीजिए, बंद मत कीजिए ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट अच्छे से कीजिए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि ये बच्ची ठीक हो जाए। तो अच्छे से काउंसलिंग किया, फिर डेढ़ महीने के लिए फिर से सेम प्रोटोकॉल में ट्रीटमेंट कंटिन्यू करने के लिए कहा। तो वो जब अप्रैल में आए थे, उसके बाद मई में जब मैंने ट्रीटमेंट दिया, जून जुलाई में शायद फिर से आए थे। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये जुलाई का है। फिर वो मेरे पास अभी अक्टूबर में दिखाने के लिए आए थे। मतलब बीच में जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये तीन महीने उन्होंने ट्रीटमेंट ठीक ठाक कंटिन्यूअसली किया। और सितंबर के मिडिल से अक्टूबर में अभी जब मुझे दिखाने के लिए आए थे दो तीन दिन पहले, उस टाइम तक उन्होंने कोई दवाई अप्लाई नहीं किया। मतलब लोशन भी ख़त्म हो गया था, चार या पाँच लोशन शायद खरीदा था, वो ख़त्म हो गया, उसके बाद और ख़रीद नहीं पाए। और दवाई भी ख़त्म हो गया था, दवाई भी और ख़रीदे नहीं। उन्होंने मुझे बोला कि मैं चाहता था कि आपसे पूछ करिए फिर कंटिन्यू करूँगा। बीच बीच में दुर्गा पूजा भी आ गया था, तो उस टाइम में चैम्बर बंद भी था, तो वो मुझे दिखा नहीं पाए। तो फिर जब बीच में थोड़ा सा बीस दिन का करीब गैप हो गया था दवाई में, तो अभी आप देखिए कि ढाई या करीब तीन महीने कॉन्टिन्यूसली ट्रीटमेंट होने के बाद आ, कितना अच्छा रिजल्ट आया है। आप आ, बीच में आ, मतलब वर्टेक्स एरिया में जो लेशन था उसमें आप देखिए इस तस्वीर में कि वो काफ़ी हद तक ठीक हो गया है। थोड़ा सा बीच में अभी भी हेयरलेस थोड़ा सा जगह बचा है, पूरी तरीके से कवर अप नहीं हुआ है, लेकिन जितना बड़ा ये लेशन था इस तस्वीर में देख सकते हैं, और उसके बाद भी दो महीने के बाद भी वो कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ था, लेकिन ठीक ठाक ट्रीटमेंट ढाई तीन महीने के चलने के बाद देखिए वो काफ़ी हद तक कवर हो गया है। थोड़ा सा बीच में बाकी है, वो भी मुझे लगता है, मुझे पूरा विश्वास है कि अगर ठीक ठाक से ट्रीटमेंट चलेगा तो वो भी ठीक हो जाएगा। और सामने के तरफ जो इस साइड में और इस साइड में जो पैचेस थे वो देखिए वो पूरी तरीके से कवर हो गया है, उसमें कुछ भी अभी प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा भी अभी गैप नहीं बचा है, पूरा तरीके से वो कवर हो गया, तो उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। लेकिन जो बड़ा एक पैच था, देखिए ये पीछे का तस्वीर देखिए, इसमें जो एक बड़ा पैच है, इस वाले पैच में रिजल्ट आया है, ये थोड़ा सा कवर हुआ है, लेकिन अभी भी इसमें बहुत सारा एरिया कवर होना बाकी है। आ, इस वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि पीछे वाला जो पोर्शन है वो अभी तक उतना पूरा कवर नहीं हुआ है, बहुत सारा एरिया अभी तक बचा है। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि दवाई शायद उन्होंने बीच में एक दो दिन, एक दो हफ्ते गैप हो सकता है, लेकिन शायद खिलाया होगा दो दो ढाई महीने तीन महीने, लेकिन लोशन मुझे लगता है उन्होंने ठीक से अप्लाई नहीं किया। तो जो जो छोटे छोटे जगह थे वो तो ठीक हो गया, लेकिन जो सबसे बड़ा वाला जगह था वो पूरी तरीके से कवर नहीं हो पाया, क्योंकि लोशन शायद उन्होंने ठीक से आ, मतलब शायद पैसा नहीं था, खरीद नहीं पाए, जो भी रीज़न हो, ठीक से लगा नहीं पाए। तो अभी जो लास्ट टाइम वो मेरे पास आए थे तब मैंने उनको अच्छे से समझाया कि अगला जो डेढ़ महीने हैं वो बहुत क्रूशल है, क्योंकि देखिए इतना फ़ायदा मिल चुका है, इतना अच्छा रिजल्ट आ चुका है, अब अगला डेढ़ महीने आप ठीक तरीके से अगर डेली लोशन अप्लाई करेंगे और दवाई ठीक तरीके से कंटिन्यू करेंगे तो पीछे वाला जो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया है, पीछे वाला जो पैच है उसमें भी अच्छा रिजल्ट आ जाएगा। तो आप इस बच्ची के लिए इतना कीजिए, कैसे भी करके हो आप जुगाड़ बुगाड़ करके लोशन लगाइए और दवाई इसको खिलाइए अच्छी तरीके से। और और एक चीज़ मैं बताता हूँ कि बीच में जब ये ट्रीटमेंट चल रहा था तो स्टेरॉयड का कुछ साइड इफेक्ट होता है या नहीं, सिस्टमिक स्टेरॉयड का साइड इफेक्ट, तो वो देखने के लिए हम कुछ टेस्ट भी करते हैं। तो वो टेस्ट भी मैंने किया था, तो उसमें भी सब कुछ नॉर्मल ही आया था, कुछ प्रॉब्लम नहीं था। तो वो एक चीज़ मैं बताना भूल गया था तो बता दिया। तो अभी तो फ़िलहाल बच्चे का ट्रीटमेंट चल रहा है, तो इस टाइम में जो रिज़ल्ट मैंने देखा मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं चाहता था कि इस बच्चे का ये जो बीमारी है किसी भी तरीके से अच्छा हो जाए। देखिए सारी ज़िंदगी के लिए तो ये अच्छा नहीं होगा, क्योंकि alopecia areata ऐसा कोई बीमारी तो है नहीं जिसको हम पूरी तरीके से क्योर कर सकते हैं। इसमें जेनेटिक कंपोनेंट्स भी है, तो पूरी तरीके से तो क्योर हम कर नहीं सकते, लेकिन जितना हो सके मैंने कोशिश किया। अब देखते हैं, ट्रीटमेंट तो अभी चलेगा और बहुत दिन अभी ट्रीटमेंट चलेगा, तो देखते हैं कितना रिजल्ट आता है। तो अगली बार जब पेशेंट मेरे पास फिर वापस आएंगे तो मैं कोशिश करूंगा कि फिर से आप लोगों को मैं एक वीडियो के ज़रिए से बता पाऊँ कि कैसा रिज़ल्ट फिर आया, और इसका और एक दो एपिसोड मैं शायद फ्यूचर में बनाऊंगा, क्योंकि मुझे पता नहीं कि आप लोग कितना इस चीज़ से कनेक्ट कर पा रहे हो, लेकिन मेरे लिए ये ये पर्टिकुलर इस बच्ची का जो ट्रीटमेंट है वो बहुत स्पेशल था, क्योंकि पता नहीं क्यों माँ बाप नहीं है शायद इसलिए, या फैमिली का जो हालात है उस सभी वजह से मैं बहुत इमोशनली कनेक्ट हो गया था उस छोटी बच्ची के साथ। तो मुझे इसको तो ठीक करना ही था। तो देखते हैं इसके अगले जो एपिसोड होगा उसमें हम देखेंगे कि और कितना इम्प्रूवमेंट हुआ। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए, और ऐसे ही वीडियो फ्यूचर में देखते रहने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में। आज के लिए इतना ही। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, दूसरों को भी खुश रखिए। नमस्ते।